नेपाल की टीम ने एशियन गेम्स में T20 क्रिकेट के कई रिकॉर्ड तोड़ते वे ऐसे किर्थिमान बना दिये जिनको तोड़ना असान नहीं होगा नेपाल और मंगोलिया की मैच में कुशल मला ने सबसे तेज शतक का रिकॉर्ड बनाते वे 34 गेंद में सेंचुरी बना दी नेपाल के बलेबास दिपेंदर सिंग एरी ने 9 गेंद में 8 चक्के लगाते वे सबसे तेज 50 का रिकॉर्ड बना दिया और युवराज सिंग का 12 गेंद में 50 का रिकॉर्ड तूट गया नेपाल ने T20 क्रिकेट का सबसे बड़ा स्कोर भी बनाया और 314 रन बना दिये नेपाल ने मंगोलिया की टीम को 41 रन पर समेट कर 273 रन से जीत हासिल की और T20 में ये भी एक नया रिकॉर्ड है हालकि नेपाल और मंगोलिया की मैच की बात करें तो कुल मिलाकर ये ऐसा हो गया जैसे महले की टीम का किसी इंटरनेशनल टीम से मैच हो जाए